Hello friend, welcome in Pharmapidia classes. आज हम अपने pharmacology का lecture नंबर सिक्स, जिसका नाम है एंटी tuberculosis, उसका पार्ट फर्स्ट पढ़ेंगे।
सबसे पहले हम ये जानेंगे कि tuberculosis होती क्या है। तो tuberculosis एक इन्फेक्शियस डिजीज़ है जो एक बैक्टीरिया के द्वारा होती है। उस बैक्टीरिया का नाम है माइक्रोबैक्टीरियम tuberculosis. तो नाम से ही इस बैक्टीरिया का नाम है, तो इजीली याद हो जाएगा आपको। अगर आपको पूछे एनिमल में जो टीबी होती है वो किस बैक्टीरिया के थ्रू होती है, तो उस बैक्टीरिया का नाम है माइक्रोबैक्टीरियम बोविस। तो यहाँ पे मैंने नाम नहीं लिखा है, आपको याद रखना है। अब ये जो टीबी का जो बैक्टीरिया है ये ज़्यादातर लंग्स के ऊपर ही इन्फेक्शन कोज करता है। तो ये पर्टिकुलर लंग्स पे क्यों करता है? क्योंकि ये एक एरोबिक बैक्टीरिया है। तो एरोबिक बैक्टीरिया को ग्रो करने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, तो लंग्स में ऑक्सीजन का अमाउंट बहुत ज़्यादा मिलता है। तभी आपने देखा होगा 90% जो टीबी के केस होते हैं वो पुल्मोनरी tuberculosis के होते हैं, जो लंग्स वाली टीबी के। बट ये किस अदर ऑर्गन को भी कई बार इन्फेक्शन कर लेता है वहाँ पे भी, जैसे आपने सुना होगा intestine TB, brain TB, bone marrow TB, तो वहाँ पे भी ये इन्फेक्शन कोज करता है। अब हम इस बैक्टीरिया के कुछ करेक्टरिस्टिक देखेंगे जो ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जैसे कि ये माइक्रोबैक्टीरियम tuberculosis है, इसको हम एसिड फास्ट भी एसिड फास्ट बैक्टीरिया भी बोलते हैं। ये नॉन मोटाइल रहता है, ये एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं कर पाता। ये नॉन स्पोर प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया है, स्पोर नहीं बनाता। Gram positive and rod shape, rod shape मतलब इस साइड, इस टाइप का रोड शेप होता है इसका। और इसके सेल वॉल में सब ज़्यादा अमाउंट में लिपिड पाया जाता है, उस लिपिड में भी सबसे ज़्यादा माइकोलिक एसिड रहता है। ये जो माइकोलिक एसिड है यही इसकी सेल वॉल को रिजिडिटी प्रोवाइड कराता है, तभी ये बहुत डेंजरस बन जाता है compare to other bacteria. TB ये जो डिजीज़ है ये ट्रांसमिट होती है एक पर्सन से दूसरे पर्सन में। जब भी किसी पर्सन को जब टीबी हो जाती है तो उसको वेट कफ होता है, जिसको प्रोडक्टिव कफ बोलते हैं, उस कफ के थ्रू ये बैक्टीरिया भी बाहर निकल जाते हैं और फिर ये बैक्टीरिया जाके किसी भी एयर में जो डस्ट पार्टिकल रहते हैं उसके ऊपर जाके से डिपॉजिट हो जाते हैं। फिर ये जब डस्ट पार्टिकल कोई अदर पर्सन इनहेल करेगा तो उसको भी टीबी हो जाएगी। तो इसीलिए इसको बोलते हैं एयर डस्ट बॉर्न डिजीज़, मतलब डस्ट के थ्रू फैलती है। तो ये भी आपको याद रखना है। अभी हम टीबी के सिम्टम एंड साइन के बारे में पढ़ेंगे। तो अगर किसी इंसान को टीबी होगी तो उसको कफिंग होगी, प्रोडक्टिव कफ होगा तीन वीक या तीन वीक से भी ज़्यादा, और उसको कफ के साथ कई बार ब्लड भी आ जाता है, फीवर होता है और नाइट में स्वेटिंग होती है, उसको फटीग हो जाती है, एकदम से वेट भी लॉस हो जाता है और चिल होती है उसको, और एपेटाइट मतलब भूख भी नहीं लगती उसको, और कई बार चेस्ट में पेन होता है और उसको डिफ़िकल्टी भी होती है ब्रीदिंग में। तो ये सारे जो सिम्टम है ये टीबी के सिम्टम है। जब ये सिम्टम किसी पेशेंट को है तो डॉक्टर उसको क्या करेगा, सबसे पहले एक्सरे का बोलेगा। जब वो एक्सरे में डॉक्टर देखेगा तो उसको ऑलमोस्ट कंफर्म हो जाता है कि हाँ इसको टीबी है या नहीं। उसके बाद जब उसको थोड़ा लगता है डाउट कि इसको टीबी हो सकती है तो फिर उसके लिए दो टेस्ट किए जाते हैं टीबी के। वैसे तो बहुत सारे टेस्ट हैं, पर ज़्यादातर जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वो दो टेस्ट है। फर्स्ट जो टेस्ट है उसका नाम है ट्यूबरकुलिन टेस्ट, जो इंट्राडर्मल इंजेक्ट किया जाता है बैक्टीरिया के एंटीजन और सेवेंटी टू आवर में रिएक्शन देखते हैं, वहाँ पे अगर कोई रेडनेस या कुछ रिएक्शन हो रही है तो टीबी कंफर्म हो जाती है। और दूसरा जो टेस्ट है बहुत फेमस टेस्ट है जिसको बोलते हैं मॉन्टेक्स टेस्ट, तो वो भी टीबी के लिए किया जाता है, तो ये आपको याद रखना है। अब हम टीबी के ड्रग का क्लासिफिकेशन देखेंगे। तो इसकी जो ड्रग है वो टू टाइप की है। फर्स्ट है फर्स्ट लाइन ड्रग, दूसरी है सेकेंड लाइन ड्रग। ये जो फर्स्ट लाइन ड्रग है ये इनिशियली दी जाती है जब नॉर्मल टीबी होती है किसी को, और ये सेकेंड लाइन ड्रग है ये एम डी आर पेशेंट को देते हैं जो मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस हो जाता है, जिसमें मतलब फर्स्ट लाइन की ड्रग काम नहीं कर पाती, तो उस केस में हम सेकेंड लाइन वाली ड्रग देते हैं। तो ये आपको याद रखना है। अब फर्स्ट लाइन के अंदर कौन सी ड्रग आती है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ज़्यादातर जो क्वेश्चन आता है वो फर्स्ट लाइन के ऊपर ही आता है। तो जो पहली ड्रग है वो आइसोनियाजाइड है, रिफामसिन, तीसरी है पैराजिनामाइड, चौथी है एथमब्यूटोल और पांचवी है स्ट्रेप्टोमाइसिन। अगर आपको इन फर्स्ट लाइन के ड्रग का नाम याद ना हो तो ये एक ट्रिक है, पेरिस, तो आपको नाम सुना ही होगा आपने जो फ्रांस के अंदर है, तो पेरिस की ट्रिक से आप याद रखना ये सारी ड्रग जो पेरिस वाली है, पैराजिनामाइड, रिफामसिन, आइसोनियाजाइड, इथम्ब्यूटोल और स्ट्रेप्टोमाइसिन, ये सारी ड्रग फर्स्ट लाइन क्लास की ड्रग है टीबी की। बाकी जो अदर जो क्लास है वो है सेकेंड लाइन की ड्रग। तो इसमें फ्लोरोक्विनोलोन है, तो इसकी क्लास याद रख लो, इसके अंदर कौन कौन सी ड्रग आती है वो हम जब एंटीबायोटिक पढ़ेंगे तब अच्छे से आपको याद हो जाएगी। और इंजेक्टेबल के अंदर अमीनोग्लाइकोसाइड वाली जो एंटीबायोटिक आती है वो रहती है, तो इसके भी नाम आपको याद हो जाएंगे। अभी जो न्यू ड्रग है इसके नाम याद रखना ज़रूरी है। तो अगर आपको ये याद रहे तो ठीक है, पर इसके क्वेश्चन कम ही आते हैं, जैसे कि बेडाक्विलिन, ये पहला वाला ही नाम आप याद रख लो। और बाकी जो अदर जो ड्रग है वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट कौन कौन सी है वो देख लो। एक रिफाब्यूटिन है, ये भी ड्रग बहुत इंपॉर्टेंट है। साइक्लोसेरिन है, इथियोनामाइड है, जो ये इथियोनामाइड ड्रग है इसके बारे में क्वेश्चन आया हुआ है। और इथियोनामाइड, साइक्लोसेरिन और रिफाब्यूटिन और ये बेडाक्विलिन और फ्लोरोक्विनोलोन और इंजेक्टेबल में जो अमीनोग्लाइकोसाइड वाली जो ड्रग है वो सारी, तो इनके ही नाम आपको याद रखने, ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं पढ़ना। अब जो ये फर्स्ट लाइन की जो ड्रग है इनमें याद रखना जो ये स्ट्रेप्टोमाइसिन है तो ये ओनली ऐसी ड्रग है टीबी की, मतलब फर्स्ट लाइन में जो हम आईएम देते हैं, मतलब पेरेंटल रूट देते हैं, ओरल नहीं देते हैं, क्योंकि ओरल में इसका एब्जॉर्प्शन नहीं होता है। अब बाकी जितनी भी ये सारी ड्रग ये सारी साइडल नेचर की है, ट्यूबरकुलर साइडल, बट एक्सेप्ट जो इथमब्यूटोल है जो ये ग्रीन कलर का है ये बैक्टीरियोस्टेटिक है, मतलब ट्यूबरकुलोस्टेटिक, बैक्टीरिया को ख़त्म नहीं करेगी, उसकी ग्रोथ को कम करेगी। तो याद रखना जब आप फर्स्ट लाइन ड्रग पढ़ो ना तो इथमब्यूटोल स्टेटिक नेचर की, बाकी सारी साइडल है। और स्ट्रेप्टोमाइसिन एक ऐसी ड्रग है जो आईएम दी जाती है, बाकी सब ओरल दी जाती है।
अब हम जो टीबी की फर्स्ट लाइन की जो ड्रग है उनके बारे में वन बाय वन करके अच्छे से डिटेल से पढ़ेंगे। जो पहली ड्रग है उसका नाम है आइसोनियाजाइड, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ड्रग है, एग्जाम के पर्पज़ में ज़्यादातर क्वेश्चन इसी से पूछे जाते हैं।
तो ये आइसोनियाजाइड है, इसी को हम बोलते हैं आइसोनिकोटिनिक एसिड हाइड्राजाइड। तो इसका ये नाम भी आपको याद रखना है। अगर मैं इसका केमिकल स्ट्रक्चर देखूं तो उसमें आप देखो ये एक रिंग सिस्टम है, उसको बोलते हैं पायरिडीन रिंग रहती है, और यहाँ पे जो ग्रुप है उसको हाइड्राजिन बोलते हैं, यहाँ पे कार्बोनाइल ग्रुप है। तो इस आपको थोड़ा सा बस आइडिया होना चाहिए, कई बार सीधा क्वेश्चन रिंग के ऊपर भी आ जाता है कि इनमें से कौन सी ड्रग पायरिडीन डेरिवेटिव है, तो इसको आपको थोड़ा आइडिया रहना चाहिए। अब मैं इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन बताऊंगा। तो मैंने आपको बताया था जो टीबी का बैक्टीरिया होता है रोड शेप का रहता है, और इसके सराउंडिंग जो सेल वाल होती है लिपिड वाली, उसी सेल वाल के अंदर बहुत सारा माइकोलिक एसिड रहता है। वही माइकोलिक एसिड इसको ज़्यादा पैथोजेनिक एक्टिविटी देता है और बहुत ही ज़्यादा रिजिड बनाता है इसकी सेल वाल को। तो ये जो आइसोनियाजाइड क्या करेगी, इसी सेल वाल के अंदर जो माइकोलिक एसिड है उसके सिंथेसिस को रोक देगी। जब माइकोलिक एसिड नहीं बनेगा तो टीबी की जो बैक्टीरिया की सेल वाल है बहुत ही ज़्यादा लूज हो जाएगी, जिससे क्या होगा, जो इंट्रासेलुलर जो फ्लूइड है टीबी के बैक्टीरिया का वो सारा बाहर आ जाएगा और बैक्टीरिया मर जाएगा। तो बैक्टीरिया लास्ट में मर रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, ये ट्यूबरकुलोसाइडल है या बैक्टीरियोसाइडल एक्शन देती है। तो आपको बेसिक आइडिया लग गया कि इसका मैकेनिज्म एक्शन क्या है, माइकोलिक एसिड के सिंथेसिस को इनहिबिट करना। अब हम आइसोनियाजाइड का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन थोड़ा डिटेल से पढ़ेंगे, क्योंकि आजकल GPAT में थोड़ा डिटेल से पूछा जाता है। तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि आइसोनियाजाइड एक प्रोड्रग है, और ये जो प्रोड्रग है ये एक्टिव होती है, अपनी बॉडी के अंदर जाती है, फिर जब ये बैक्टीरिया के सराउंडिंग जाएगी तब वहाँ पे इसको एक एंजाइम मिलेगा, उस एंजाइम का नाम है कैटेलेज परऑक्सीडेज। तो ये जो कैटेलेज परऑक्सीडेज है इसकी वजह से ये एक्टिव मेटाबोलाइट में कन्वर्ट होती है। जब ये एक्टिव मेटाबोलाइट में कन्वर्ट हो जाएगी तो इसका जो एक्टिव मेटाबोलाइट है वो क्या करेगा, वो इनहिबिट करेगा, एंजाइम है कीटो इनोलेज रिडक्टेज, उस एंजाइम को इनहिबिट करेगा। अभी जो कीटो इनोलेज रिडक्टेज है एंजाइम, ये एंजाइम का रोल क्या रहता है, ये माइकोलिक एसिड के सिंथेसिस में इसका रोल रहता है। तो आइसोनियाजाइड ने क्या किया, इसके इसको इनहिबिट कर लिया। जब ये इनहिबिट हो गया तो माइकोलिक एसिड का सिंथेसिस नहीं होगा, तो बैक्टीरिया की सेल की रिजिडिटी खत्म हो जाएगी, सेल वाल की, वो बैक्टीरिया मर जाएगा। अब जो ये मैंने बोला कि ये एक्टिवेट होता है कैटेलेज परऑक्सीडेज से, तो ये इस एंजाइम को कोड करने वाला जो जीन होता है उस जीन का नाम है केट जी जीन। और इसके बाद जो ये कीटो इनोलेट रिडक्टेज है इसको कोड करने वाला जो जीन होता है उसका नाम है I N H A. तो ये दो जीन है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। कई बार क्या होता है कि मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस टीबी होती है एम डी आर, उसमें जो आइसोनियाजाइड एक्ट नहीं कर पाती, उसका एक्शन नहीं आता माइक्रोबैक्टीरियम के ऊपर। क्यों नहीं आता? क्योंकि माइक्रोबैक्टीरियम इस जीन के अंदर क्या कर लेता है, म्यूटेशन कर लेता है केट जी, केट जी जीन और I N H A gene के अंदर। तो ये आपको याद रखना है। अब हम आइसोनियाजाइड के साइड इफेक्ट के बारे में पढ़ेंगे। तो ये आइसोनियाजाइड है, ये क्या करती है, ये
न्यूरोपैथी करती है या फिर पेरिफेरल न्यूरोपैथी कोज करती है। जो विटामिन बी सिक्स की कमी हो जाती है, ये विटामिन बी सिक्स का एक्सक्रीशन बढ़ा देती है, जिससे क्या हो जाता है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी हो जाता है और ये हेपेटोटॉक्सिसिटी करती है। तो ये दो साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको याद रखने हैं। इसके बाद ये जो आइसोनियाजाइड है ये एंजाइम इनहिबिटर होता है, तो एंजाइम को इनहिबिट करती है। लीवर के जो माइक्रोसोमल एंजाइम होते हैं उनको आइसोनियाजाइड इनहिबिट कर लेती है, जिससे क्या होता है कि जो अदर जो ड्रग है, जो फिनोटोइन है या जो अदर थियोफाइलिन है, तो उनका क्या रहता है, थेराप्यूटिक विंडो बहुत कम रहता है। तो उनके साथ अगर हमने आइसोनियाजाइड को प्रिस्क्राइब कर ली तो उनको मेटाबोलाइट करने वाले एंजाइम को ये ड्रग इनहिबिट कर लेगी, जिससे उनकी टॉक्सिसिटी हो जाएगी। तो ये आपको याद रखना है। ये जो इसके साइड इफेक्ट है हेपेटोटॉक्सिसिटी और पेरिफेरल न्यूरोपैथी, ये बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं, तो इसको किसी भी हालत में याद ही रख लेना। जो ये पेरिफेरल न्यूरोपैथी होती है, इसका साइड इफेक्ट रोकने के लिए हाँ डॉक्टर आइसोनियाजाइड के साथ पायरोडॉक्सिन भी प्रिस्क्राइब करता है टेन एम जी। अगर उस पेशेंट को पेरिफेरल न्यूरोपैथी हो जाती है तब वो पायरोडॉक्सिन का डोज टेन एम जी से बढ़ा के हंड्रेड एम जी करता है। ये एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, आप अगर याद रख पाओ तो ठीक है। और इसके बाद जो आइसोनियाजाइड ड्रग है, आइसोनियाजाइड ड्रग का मेटाबॉलिज्म होता है एसिटाइलेशन प्रोसेस से होता है। तो एसिटाइलेशन से जब इसका मेटाबॉलिज्म होगा तब ये बनाएगा एन एसिटाइल हाइड्राजीन बनाएगा। और ये जो एन एसिटाइल हाइड्राजीन है ये क्या करेगी, ये कोवलेंट बॉन्ड बना देती है लीवर की सेल के साथ, जिससे हमें हेपेटोटॉक्सिसिटी हो जाती है। इसके बाद इसका मेटाबॉलिज्म एसिटाइल ट्रांसफरेज से भी होता है। तो हम जो इंडियंस लोग हैं वो क्या है, स्लो एसिटाइलेटर है। जब हम स्लो एसिटाइलेटर है तो हमें एन एसिटाइल हाइड्राजीन बहुत कम बनेगा, तो लीवर टॉक्सिसिटी हम लोगों में कम होती है, पर हमें पेरिफेरल न्यूरोपैथी ज़्यादा होती है। इसके बाद जो एंटासिड है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड, उसके साथ आइसोनियाजाइड को नहीं प्रिस्क्राइब किया जाता क्योंकि ये आइसोनियाजाइड के एब्जॉर्प्शन को रोक देता है, जीआईटी एब्जॉर्प्शन को। तो ये भी किसी गवर्नमेंट एग्जाम में क्वेश्चन आया था। इसके बाद इसका रेजिस्टेंस आइसोनियाजाइड में कैसे ओकर्स होता है, तो ये केट जे और दूसरा जो जीन था उन दोनों में म्यूटेशन हो जाता है, तो ये आपको याद रखना है। अब मैं थोड़ा सा यहाँ आपको आइसोनियाजाइड की सिंथेसिस के बारे में बताऊंगा। तो सिंथेसिस के बारे में तो नहीं बताऊंगा, आपको बस ये याद रखना है कि जो इसका स्टार्टिंग मटेरियल है वो क्या है आइसोनियाजाइड के सिंथेसिस में। तो ये एग्जाम में आ सकता है GPAT जैसे एग्जाम में, तो वो है फोर मिथाइल पायरिडीन। तो इसको हम गामा पिकोलिन भी बोलते हैं, इसका दूसरा नाम है। तो दोनों में से कोई भी ऑप्शन में होगा तो वो इसका स्टार्टिंग मटेरियल है। फिर इसके बाद इसका ऑक्सीडेशन हो जाता है, फिर ये निकोटिनिक एसिड बनता है, उसके बाद हाइड्रोजन की रिएक्शन करा के आइसोनियाजाइड बन जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इसका स्टार्टिंग मटेरियल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
हम जो फर्स्ट लाइन की जो सेकंड ड्रग है जिसका नाम है रिफाम्पिसिन, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि ये एंसामाइसिन क्लास की एंटीबायोटिक है, तो ये एंसामाइसिन रिलेटिव है रिफाम्पिसिन से। इसके बाद ये सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव है रिफामाइसिन बी, जो ऑब्टेन होता है एस मेडिटेरानी बैक्टीरिया है उससे ऑब्टेन होता है। और रिफाम्पिसिन का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन देखें तो ये क्या करेगी, ये बाइंड होगी beta sub unit DNA dependent RNA polymerase को। तो ये आरएनए पॉलीमरेज को इनिबिट करती है जो डीएनए डिपेंडेंट होता है। जब आरएनए पॉलीमरेज को इनिबिट करेगी तो आरएनए पॉलीमरेज का रोल रहता है एमआरएनए के सिंथेसिस में, तो ये एमआरएनए सिंथेसिस को भी इनिबिट करती है इनडायरेक्टली, जिससे इसका एक्शन आता है ट्यूबरकुलोसाइडल। इसके बाद M D R T B में रिफाम्पिसिन में रेजिस्टेंस आ जाता है, मतलब बैक्टीरिया के ऊपर ये एक्ट नहीं कर पाती। तो क्यों नहीं कर पाती, तो एक जीन के अंदर म्यूटेशन होता है, उस जीन का नाम है repo B, R P O B gene भी बोलते हैं। तो हम रिफाम्पिसिन के साइड इफेक्ट के बारे में पढ़ेंगे। तो इसका साइड इफेक्ट है हेपेटोटॉक्सिसिटी, जो आइसोनियाजाइड के अंदर भी थी इसके अंदर भी था। दूसरा इसका साइड इफेक्ट, दूसरा इसका साइड इफेक्ट है respiratory syndrome, flu like symptom भी होता है, और ऑरेंज डिस्कलरेशन, ये इंपॉर्टेंट साइड इफेक्ट है। तो ये एग्जाम में आता है, ऑरेंज कलर का यूरिन हो जाता है जब जो भी कोई इंसान रिफाम्पिसिन लेगा तब। इसके बाद ये एंजाइम इंड्यूसर है, तो मैंने आपको बताया था आइसोनियाजाइड एंजाइम इनहिबिटर है और ये एंजाइम इंड्यूसर है। तो जब हम इन दोनों को साथ में प्रिस्क्राइब करते हैं तो होता क्या है कि लीवर के एंजाइम के ऊपर नेट इफेक्ट जीरो रहता है। तो इतना ही आपको रिफाम्पिसिन के बारे में याद रखना है, ज़्यादातर क्वेश्चन इन्हीं में से पूछा जाता है। अब जो नेक्स्ट ड्रग है उसका नाम है पैराजीनामाइड। तो पैराजीनामाइड का जो पहला मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है उसको आप ये याद रखो कि ये डिक्रीज करेगा पीएच सराउंडिंग बैक्टीरिया, जिससे क्या है कि माइक्रोबैक्टीरियम इजीली ग्रो नहीं कर पाएगा, वो मर जाएगा। तो बैक्टीरियोसाइडल इसका एक्शन रहता है। इसका साइड इफेक्ट है ये हाइपर यूरिसीमिया करेगा और गाउट कोज करेगा। तो जो गाउट के पेशेंट है उनको तो हम ये ड्रग प्रिस्क्राइब नहीं करेंगे। अब इसका थोड़ा और मैकेनिज्म एक्शन थोड़ा डिटेल से देखते हैं। तो ये क्या पायराजिनामाइड है, ये कन्वर्ट होता है पायराजिनोइक एसिड में। जब ये पायराजिनोइक एसिड है तो ये एसिड पीएच को कम करेगा, जो यहाँ से आप कोरिलेट कर सकते हो। अभी जो पायराजिनोइक एसिड क्या करता है, ये एल एस्पार्टेट से बीटा एलेनिन बनने की प्रोसेस को रोक देगा। जब बीटा एलेनिन नहीं बनेगा तो आगे को एंजाइम नहीं बनेंगे, और को एंजाइम का रोल लेता है बैक्टीरिया की ग्रो में। तो इतना आप सिंपल सा कोरिलेट कर लेना, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इस पर क्वेश्चन इतना ज़्यादा नहीं आता। अपनी जो नेक्स्ट ड्रग है उसका नाम है इथामब्यूटोल। जब मैंने आपको फर्स्ट लाइन एंटी टीबी की ड्रग के बारे में बताया था तब मैंने बोला था सारी ड्रग बैक्टीरियोसाइडल नेचर की रहती है एक्सेप्ट इथामब्यूटोल, ये बैक्टीरियोस्टेटिक नेचर की रहती है। तो ये माइक्रोबैक्टीरियम जो है tuberculosis बैक्टीरिया है उसकी ग्रोथ को इनहिबिट करेगी, उसको किल नहीं करेगी। अब इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन बहुत सिंपल है, तो आपको याद रखना है ये पॉलीमराइजेशन चेन को रोक देती है, रिएक्शन को रोक देती है अरबिनोग्लाइकेन के। तो
पहले तो आपको इतना ही याद रखना है। अभी कैसे रोकती है तो ये ब्लॉक करेगी अरबिनोसाइल ट्रांसफरेज एंजाइम को। इस एंजाइम का रोल रहता है इस पॉलीमराइजेशन चेन रिएक्शन के अंदर। जब ये एंजाइम इनहिबिट हो जाएगा तो पॉलीमराइजेशन रिएक्शन है अरबिनोग्लाइकन की, वो रुक जाएगी। और ये जो अरबिनोग्लाइकन है ये इसका इसेंशियल रोल रहता है सेल वाल सिंथेसिस के अंदर। तो अल्टीमेटली ये इंटरफेयर करिए सेल वाल सिंथेसिस के अंदर भी। अब हम इथम्ब्यूटोल का स्ट्रक्चर देखेंगे। तो अगर आप इसको स्ट्रक्चर को देखोगे तो यहाँ पे एक इथाइल ग्रुप है जिसके दोनों कार्बन पे कार्बन वन और कार्बन टू पे नाइट्रोजन लगा हुआ है। उस नाइट्रोजन पे ये दो फंक्शनल ग्रुप सेम लगे हुए हैं। तो इस ग्रुप को क्या बोलेंगे, वन ब्यूटेनॉल बोलते हैं, ठीक है। तो अगर आप इसके स्ट्रक्चर को देखोगे तो ढंग से, तो इसके अंदर दो कायरल सेंटर दिख रहे हैं। जब भी किसी के अंदर दो कायरल सेंटर रहते हैं तो उसके चार स्टीरियो आइसोमर रहते हैं, बट इथम्ब्यूटोल के अंदर तीन स्टीरियो आइसोमर रहते हैं। कुछ सिमेट्री का इश्यू रहता है तो हमें डिटेल में नहीं जाना है, पर इसके अंदर तीन स्टीरियो आइसोमर रहते हैं, इसीलिए एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। और इसका डी फॉर्म होता है, जैसे डी और एल फॉर्म होता है स्टीरियो आइसोमर में, तो ये जो ये डी फॉर्म है ना, यही यूज़ किया जाता है ऑप्टिकल, मतलब ऑप्टिकल आइसोमर होता है, उसमें डी और एल जो आइसोमर होता है उसमें डी वाला ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है, एल वाले को यूज़ नहीं करते। इसी तरह स्टीरियो आइसोमर मैंने बताया तीन स्टीरियो आइसोमर रहते हैं, तो तीन कौन कौन से रहते हैं, तो एक एस एस होगा, एक आर आर रहेगा और एक आर एस रहेगा, ठीक है। तो इसमें एस एस वाले को ही यूज़ किया जाता है, आर आर को नहीं यूज़ किया जाता। क्यों नहीं किया जाता? क्योंकि आर आर ऑप्टिक न्यूराइटिस करेगा या फिर विजुअल डिस्टर्बेंस करेगा ग्रीन और रेड कलर के अंदर, इसीलिए हम आर आर को यूज़ नहीं करते। एस एस भी करता है ये ऑप्टिक न्यूराइटिस, बट थोड़ा कम करता है कंपेयर टू आर आर. तो एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था कौन सा स्टीरियो आइसोमर यूज करते हैं इथाम्ब्यूटोल का, तो एस एस करते हैं। और ये क्वेश्चन मैंने गलत कर लिया था क्योंकि जितनी भी फार्मास्यूटिकल ड्रग रहती है उनका ज़्यादातर आर स्टीरियो आइसोमर ही यूज किया जाता है। जैसे आपको एक ड्रग का नाम याद होगा जिसका नाम है थैलिडोमाइड, तो थैलिडोमाइड फोकोमेलिया करता, करता है जो प्रेग्नेंट वुमेन के जो बेबीज़ होते हैं उनके अंदर, तो उसका एस आइसोमर फोकोमेलिया करता है बट are वाला नहीं करता, कम करता है, इसीलिए आर यूज करते हैं। इसी तरह एक ड्रग है लेबिटोलोल, उसका भी आर आर आइसोमर यूज करते हैं। तो मुझे ज़्यादातर आइडिया था कि आर आर आइसोमर ही यूज किए जाते हैं फार्मास्यूटिकल जो एक्टिव ड्रग होती है उनमें, तो इसीलिए मैंने वही कॉन्सेप्ट इथम्ब्यूटोल पे लगाया। तो वहाँ मैंने आंसर आर आर कर लिया पर आंसर एस एस था, तो ये आपको भूलना नहीं है। नेक्स्ट जो ड्रग है उसका नाम है स्ट्रेप्टोमाइसिन। तो ये स्ट्रेप्टोमाइसिन अमीनोग्लाइकोसाइड क्लास की एंटीबायोटिक है, इसको हम अलग से डिटेल से पढ़ेंगे, अभी आप इसका नाम ही याद रख लो। और ये ट्यूबरकुलोसाइडल रहती है, ये बैक्टीरिया को किल कर लेती है। अब इसको हम ओरली नहीं देते हैं, इसको हम I am inject करते हैं। Tuberculosis की जितनी भी ड्रग है वो सारी हम ओरली देते हैं, बट इसको हम
आईएम इंजेक्ट इसलिए करते हैं क्योंकि ये बेसिक नेचर की रहती है और ये स्टमक में जाके इजीली सॉल्युबल हो जाती है और ये आयोनाइज फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है और आयोनाइज चीज़ इजीली एब्जॉर्ब नहीं होती मेम्ब्रेन से, इसीलिए इसको हम आईएम देते हैं। इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन सिंपल है, ये प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करता है। कैसे करेगा? तो ये थर्टी एस राइबोसोम को इनहिबिट करेगा और डिटेल में हम जब अमीनोग्लाइकोसाइड पढ़ेंगे वहीं पे अच्छे से पढ़ेंगे। अब हम इसके साइड इफेक्ट देखेंगे। तो फर्स्ट साइड इफेक्ट है इरिवर्सिबल ओटोटॉक्सिसिटी। जब मैंने आपको डायूरेटिक पढ़ाया था वहाँ पे लूप डायूरेटिक में फ्यूरोसेमाइड का मैंने बताया था कि वो भी ओटोटॉक्सिसिटी करती है पर वो रिवर्सिबल होती है। फिर वहीं मैंने आपको बताया था कि एक एंटीबायोटिक है जिसका नाम है स्ट्रेप्टोमाइसिन, तो वो इरिवर्सिबल ओटोटॉक्सिसिटी करती है। इसके बाद ये नेफ्रोटॉक्सिसिटी करती है, तो जो अदर ड्रग है एम्फोटेरिसिन बी या कोई अदर ड्रग जिनके जो नेफ्रोटॉक्सिसिटी कोज करती है उनके साथ इसको प्रिस्क्राइब नहीं किया जाता। फिर ये न्यूरोमस्कुलर जंक्शन को ब्लॉक भी कर लेती है। तो ये इसका तीन साइड इफेक्ट है, तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है।
अभी तक हमने एंटी tuberculosis की जो फर्स्ट लाइन की ड्रग है उनके बारे में अच्छे से पढ़ा। अब जो नेक्स्ट पार्ट आएगा, जो पार्ट टू रहेगा, उसके अंदर हम सेकंड लाइन वाली टीबी की सारी ड्रग पढ़ेंगे। तो तब तक के लिए थैंक यू, आपने मेरा वीडियो देखा उसके लिए। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो वीडियो को। Thank you.